हेलो भाई लोग, FactBhai एयर और the beatles जिन्होंने world wide 600 million album sold out करके रिकॉर्ड बनाया था, उन्हें एक देश ने BAN कर दिया। कारण? वेल, क्योंकि उन्हें भूख नहीं लगी थी। अब देखो, पूरा माजरा कुछ ऐसा था कि फिलीपींस की फर्स्ट लेडी इमेल्डा मार्कोस ने इन्हें अपनी पार्टी में इनवाइट किया, पर यह इनविटेशन the beatles के पॉलिसी के खिलाफ था, सो उन्होंने बड़ी विनम्रता से इनविटेशन को मना कर दिया। लेकिन मैडम ने उनके ना को दिल पे ले लिया और कर दिया बीटल्स को अपने देश से BAN. बताओ, ये भी कोई बात हुई? मतलब इंसान का कंसेंट, उसकी पॉलिसी, उसके भूख ना लगने की कोई कदर ही नहीं है। और अगर इमेल्डा से भी ज्यादा कोई गया गुजरा है तो वो है चाइना, वो देश जो हर दूसरे सेलिब्रिटी को अपने देश का दुश्मन समझता है। तभी तो katy perry, maroon 5 और Justin Beiber के जैसे कई सारे सेलेब्स वहां BAN है। और एक तरफ जहां ये इंटरनेशनल celebs BAN है, वहीं अगर इंडियन celebs की बात करें तो आप मानो या ना मानो, बॉलीवुड में ढाई किलो के हाथ से लोहा मनवाने वाले सनी देओल और उनके साथ ही भाई और बाबा भी BAN है। लेकिन क्यों? वेल, वो जानने के लिए let's begin. Number one, Katy Perry. अपने anthemic sexually suggestive hit songs and cartoonish sense of style की वजह से मशहूर हुई कैटी को क्या ही पता था कि एक दिन उसकी यही स्टाइल उस पे भारी पड़ेगी। जब साल 2017 में कैटी ने अपने प्रिज्म टूर के लिए ताइपे अरेना में परफॉर्म किया, तब उन्होंने ताइवानीज फ्लैग की कैप और सनफ्लावर ड्रेस पहना था। अब सुनने में भले ही ये कोई बड़ी बात ना लग रही हो, किंतु चाइना वालों ने तो इस किस्से को दिल पे ले लिया। एज सनफ्लावर स्टूडेंट मूवमेंट, जिन्होंने चाइनीज ट्रेड एग्रीमेंट के लिए प्रोटेस्ट किया था, ये उसका सिंबल था। सो बस चाइना को लगा कैटी उनका मजाक बना रही है, इसीलिए उन्होंने कैटी के वीजा पे लगा दिया BAN का ठप्पा। And to be honest, China के लिए किसी को BAN करना कोई बड़ी बात नहीं है, एज वो तो इस चीज में अब एक्सपर्ट हो चुका है। लाइक लिटरली चाइना में जो भी अपना परफॉर्मेंस देने जाता है, वो आए उससे पहले उसके सारे सोशल मीडिया ऐप से उनकी कुंडली पड़ी जाती है। अगर कुछ उन्नीस बीस हुआ तो लगेगा सीधा BAN का ठप्पा। लाइक चाइना में maroon 5 पे बस इसलिए BAN लगाया गया है क्योंकि उनमें से एक बैंड मेंबर ने दलाई लामा को ट्विटर पे हैप्पी बर्थडे विश किया था। ठीक वैसे ही ब्रैड पिट भी 15 सालों तक चाइना में BAN रहे, एज उन्होंने seven years in Tibet film की थी जो चाइना को पसंद नहीं आई। और मिली साइरस जिन्होंने ऐसी पिक पोस्ट की थी, उनको तो BAN होना ही था। और सेम यही हरकत जीजी हदीद ने की थी, उन्होंने बुद्धा डॉल का मजाक बनाया एंड एट लास्ट BAN हो गए। And let me tell you, China के इस BAN लिस्ट में एक नाम जे जेड का भी है, एज उन्होंने अपने गाने में चाइनीज अथॉरिटीज को drug dealer, pimp, violence and guns के साथ रिलेट किया था। वेल, ये तो बस कुछ नाम थे, अभी तो और भी कई सारे नाम हैं। And in future who knows कितने नाम और जुड़ने वाले हैं। Number two, Mike Tyson. Professional boxing के गुरु माने जाने वाले Mike Tyson ने आज की लिस्ट में दर्शन क्यों दिए हैं ये तो आप समझ ही गए होंगे। और ये कौन से देश में और क्यों BAN है उसकी कहानी मैं सुनाता हूं। तो जिस कंट्री में ये BAN है उसका नाम है न्यूजीलैंड, और जिस वजह से ये BAN है वो है टाइसन को मिली छह साल की सजा, जो उन्हें उन्नीस सौ बानवे में एक 18 साल की लड़की का रेप करने की वजह से मिली थी। हालांकि उन्होंने कभी छह साल की सजा पूरी नहीं की, बल्कि उन्नीस सौ में ही उन्हें परोल पर छोड़ दिया गया। असल में न्यूजीलैंड में इमिग्रेशन एक्ट के अकॉर्डिंग पाँच साल या उससे ज़्यादा की सजा पाने वाले किसी भी इंसान को वीज़ा नहीं दिया जाता। और इसीलिए जब ये वहाँ डे ऑफ़ चैंपियंस इवेंट पर बच्चों को मोटिवेशनल स्पीच देने जा रहे थे, तब इनका वीज़ा कैंसिल हो गया। वहाँ के लोगों का भी यही कहना था कि Mike Tyson जो खुद जेल में क्रिमिनल के तौर पर समय बिता चुके हैं, वो बच्चों को स्पीच देने के लिए एक रोल मॉडल नहीं है। नंबर थ्री Kesha. अब आपने ये कहावत तो सुनी होगी, दुनिया के लिए आप चाहे कितना भी बदल लो, दुनिया आपको आपके पास से ही जोड़ के देखती है। वेल, Kesha इस कहावत की परफेक्ट एग्जांपल है। एज उन्होंने मलेशिया में अपनी परफॉर्मेंस देने के लिए स्पेशली एक सॉन्ग की लिरिक्स चेंज की थी सो that वो वहाँ के कल्चर को ठेस ना पहुँचाए। बट हुआ क्या, मलेशिया अथॉरिटीज ने कॉन्सर्ट के ठीक एक दिन पहले ही Kesha को मलेशिया में BAN कर दिया बाई स्टेटिंग कि वो वहाँ के कल्चरल एंड रिलीजियस सेंसिटिविटीज को हर्ट कर सकते हैं। इस BAN एंड कॉन्सर्ट के कैंसिल होने की वजह से प्रमोटर्स को 1.1 मिलियन रिंगिट यानी 1.94 करोड़ का लॉस झेलना पड़ा। बट इस बात से मलेशिया को तो क्या ही फ़र्क पड़ता, एज उनके लिए वो वहाँ का कल्चर एंड रूल्स ही इंपॉर्टेंट है। यही तो वजह है कि उन्होंने Kesha के जैसे ही बियॉन्से को भी मलेशिया में BAN किया हुआ है। उनका कहना है कि बियॉन्से काफ़ी प्रोएक्टिव है एंड जिस प्रकार के वो कपड़े पहनती है वो एक स्ट्रिक्ट मुस्लिम लीडरशिप देश के अगेंस्ट है, उनके कल्चर एंड रिलीजन के खिलाफ है। सो बस बियॉन्से के वीज़ा पे भी लग गया BAN इन मलेशिया का ठप्पा। नंबर फोर, lindsay lohan. हम इंडिया वाले सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं पर झूठ कतई नहीं, और lindsay lohan से यही चूक हो गई। मींस मीन गर्ल मूवी से नेम एंड फेम का डबल गेम दुगनी तेज़ी से बढ़ाने वाली इस एक्ट्रेस ने ट्विटर पर झूठ बोला। इस अभिनेत्री ने अपने ट्वीट में ये क्लेम किया कि न्यू दिल्ली में बच्चों को रेस्क्यू करने वाली रेड के फ़र्स्ट रेड से उन्होंने 40 बच्चों की जान बचाई है, और बस ये गई फंस, क्योंकि इनके इस ट्वीट को सच मानकर जहाँ एक तरफ़ हॉलीवुड से लेकर पूरी दुनिया इनकी सराहना करने में बिज़ी थी, वहीं सच जानने वालों ने इनका ये झूठ बर्दाश्त नहीं किया। जल्द ही इंडियन अथॉरिटीज के पास ये कंप्लेंट पहुँची, जिस रेड के गुणगान इन्होंने अपने ट्विटर पर किए हैं, उस रेड के दौरान ये इंडिया में खुद मौजूद ही नहीं थी। और सोने पे सुहागा तो ये हो गया कि बीबीसी जिसके साथ मिलकर जब लिंडसे इंडिया में चाइल्ड लेबरिंग बच्चों के रेस्क्यू और उस रेस्क्यू मिशन की डॉक्यूमेंट्री को शूट करने आई भी थी, तो उसके लिए उन्होंने इंडिया में वर्किंग वीज़ा तक नहीं लिया था, यानी वो इंडिया में इलीगली टूरिस्ट वीज़ा पे एंटर हुई थी। तो बस फिर होना क्या था, लिंडसे की इस चोरी पे सीना जोरी को देखकर इंडियन अथॉरिटीज ने भी बिना देरी के उनके दोबारा इंडिया आने की आशा पर निराशा का स्टैंप लगा दिया। Number five, Justin Beiber. की माला जपने वाले Justin Beiber की माला चाहे भले दुनिया जप ले, पर अर्जेंटीना टू चाइना इनकी माला नहीं जपेगा। वाई? वेल, अर्जेंटीना से शुरू करते हैं। ब्यूनस एयर्स में हुए 2013 कॉन्सर्ट के दौरान कैनेडियन पॉप स्टार ने पहले अर्जेंटीना के फ्लैग को पैरों से स्टेज से गिराने की कोशिश की और फिर माइक्रोफोन स्टैंड से। लेकिन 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 इससे पहले आप इस डिसरिस्पेक्ट को देखकर गुस्से से लाल हो जाओ, ये जान लो कि उन्होंने अपने कॉन्सर्ट के बाद ये एडमिट किया था कि उन्हें वो फ्लैग नहीं टी शर्ट लगा था, पर जाने अनजाने सही लेकिन फ्लैग की डिसरिस्पेक्ट तो हो गई थी, इसलिए उन्होंने ट्वीट करके खुद को एक्सप्लेन भी किया और अपने फैन से माफी भी मांगी।
हालाँकि बात यहाँ खत्म नहीं होती। अर्जेंटीना में फ्लैग की डिसरिस्पेक्ट करने वाले को चार साल तक की जेल की सजा होती है और जस्टिन को ये सजा मिलेगी या नहीं, इस पर 2013 से ही केस चालू हो चुका था, जिसके चलते उनका अर्जेंटीना में जाना बैन हो चुका था। और ये कम था कि 2016 में फोटोग्राफर डीगो पेंसोआ ने जस्टिन पर अपने बॉडीगार्ड भेजकर उन पर अटैक का केस डाल दिया, जो केस अभी भी कंटिन्यूड है और इसी के चलते वो 2021 में भी अर्जेंटीना का टूर नहीं कर पाए। साथ ही रही बात इनके चाइना में बैन होने की, तो भैया चाइना ने तो इन्हें कॉम्प्लीमेंट इंसल्ट की चाशनी में डुबो के मारा था। मतलब एक तरफ़ चाइना मिनिस्ट्री ने यह कहा था कि Justin Beiber बेशक एक गिफ्टेड सिंगर है, दूसरी तरफ़ उसी मिनिस्ट्री ने 2017 में यह भी कह डाला कि वो अपनी कंट्री में बैड बिहेवियर वाले एंटरटेनर्स को अलाउ नहीं कर सकते। Number six, Nelson Mandela. India के लिए वो गांधी के मित्र थे, साउथ अफ्रीका के लिए उनके मसीहा और यूएस के लिए एक टेररिस्ट, नाम nelson mandela. एक मिनट, nelson mandela एक टेररिस्ट, ये कब हुआ? वेल, नेल्सन जी ने 1940 में एक स्टूडेंट स्ट्राइक ऑर्गेनाइज की थी, फिर 1944 में the ANC youth league स्थापित किया, जिसके चलते प्रोटेस्ट पहले से भी कई गुना ज्यादा स्ट्रांगली एग्जीक्यूट होने लगा। इस प्रोटेस्ट में nelson mandela black South Africans को government's racist segregation laws for education, employment, housing and marriage के खिलाफ प्रोटेस्ट करने को बोल रहे थे। यानी ब्लैक एंड व्हाइट्स का मतभेद हो रहा था और ये मतभेद का प्रोटेस्ट इतना एग्रेसिव था कि रोड्स पे माइनिंग, पब्लिक प्लेसेस पे बॉम्बिंग एंड बार बार दंगे होने काफी कॉमन हो चुके थे। और 1940 से शुरू हुई ये प्रोटेस्ट 1960 तक चलते रहा, जिसके बाद हालत इतनी बदतर होने लगी कि गवर्नमेंट ने इस पार्टी को बैन कर दिया। As the protest was following several violent incident, like इस प्रोटेस्ट की वजह से शार्पविले मैसेकर हुआ था, जहाँ उनहत्तर लोगों की मौत और एक सौ छियासी लोग घायल हुए। अब ऐसे में nelson mandela भले ही अपने लोगों की भलाई कर रहे हों और वो साउथ अफ्रीका के लिए मसीहा बन रहे हों, पर दुनिया की नजरों में वो गलत थे, वो एक टेररिस्ट थे। यही वजह है कि अंटिल 2008 यूएस nelson mandela को एक टेररिस्ट मानती थी एंड उन्होंने nelson mandela को यूएस में बैन कर दिया था। हालाँकि उनकी मौत के पांच साल बाद यूएस को पूरा किस्सा पता चला एंड उन्होंने बैन हटा दिया था। पर मौत के बाद बैन को हटाने से क्या फायदा होता है, वो तो अभी यूएस को ही पता। वेल, ये सब हुई इंटरनेशनल सेलेब्स की बात। अब बात करते हैं इंडियन सेलेब्स की। जैसा कि मैंने कहा था, भाई और बाबा भी कुछ देशों में बैन है। Well, talking about Sanjay Dutt, तो जब वो यूएस का वीजा रिन्यूअल कराने एयरपोर्ट पहुंचे तब उनको रिजेक्ट कर दिया गया और ये इंसिडेंट पहला नहीं दूसरी बार हुआ था। यूएस का कहना था कि संजू बाबा उन्नीस सौ तिरानवे serial blast and illegal possession of arms के केस में इंक्लूडेड थे, जो र्यूमर है या रियलिटी किसी को नहीं पता। सो जब तक संजय अपना नाम इन इंसिडेंट से हटाना लें, उनके वीजा को रिन्यू करना यूएस के लिए भी मुश्किल रहेगा। और ऐसा ही कुछ Salman Khan के साथ भी हुआ। रिपोर्ट्स के मुताबिक सलमान साल 2015 में Britain का सफर तय नहीं कर पाए थे। वजह? वेल, उनके कोर्ट में चल रहे हिट एंड रन केस की वजह से UK ने उनको वीजा नहीं दिया था। अब इन दोनों केस में भले ही यूएस एंड UK ने ऑफिशियली उनको बैन ना किया हो, बट वीजा ना देना भी एक इनडायरेक्ट बैन ही हुआ। अब इन सारे सितारों के अलावा अगर आपको भी किसी ऐसे सितारे का नाम पता हो जो किसी देश में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली बैन हो, तो उनका नाम बताओ in the comment section. Video को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे फिर। जय हिंद।